हेलो फ्रेंड्स, आज बात करेंगे कि due date kaise nikale या जिसे डिलीवरी डेट भी बोलते हैं वो कैसे निकालें, क्योंकि अक्सर मुझे ऐसे कमेंट्स आते हैं कि मैम मेरी लास्ट Period की डेट ये थी तो मेरी डिलीवरी की डेट क्या होगी। और इसलिए आज की इस video को देखने के बाद आपको ये सवाल कभी भी पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आज की इस video को पूरा जरूर देखें। फ्रेंड्स, अगर मैं बात करूं due date की तो इसे निकालना बहुत ही ज्यादा आसान होता है और इसके लिए आपको सिर्फ अपनी लास्ट Period की स्टार्टिंग डेट पता होनी चाहिए, जिसको कि मेडिकल भाषा में एलएमपी यानी कि लास्ट मेंस्ट्रुअल Period बोला जाता है। अब अगर आपको अपनी एलएमपी पता है तो आप आसानी से ही अपनी डिलीवरी डेट पता कर सकते हैं। तो चलिए हम सीखते हैं कि आप अपनी due date को कैसे निकाल सकती हैं। तो सबसे पहले तो आप एक पेन और पेपर ले लीजिए और आपकी जो भी लास्ट Period की डेट थी उसको आप नोट कर लीजिए। यहाँ मैं एग्जाम्पल के लिए 12 जनवरी ले रही हूँ। तो आप 12 जनवरी यानी 12/1/2024 में 9 महीने और ऐड कर दीजिए तो आपको डेट मिलेगी 12/10/2020 यानी कि 12 अक्टूबर 2024। अब इसमें 7 दिन और ऐड कर दीजिए तो आपकी जो डिलीवरी की डेट है 19 अक्टूबर 2024 और इसी को आप अपनी अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट में भी देख सकती हैं। इसके लिए आपको अपनी अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट में EDD का सेक्शन देखना होता है, जिसको कि एस्टिमेटेड डेट ऑफ डिलीवरी बोला जाता है। कुछ लोग इसे एस्टिमेटेड डिलीवरी डेट भी बोलते हैं। इसके अलावा आपको अपनी अल्ट्रासाउंड में यूएसजी EDD भी देखने को मिलेगी। इसका मतलब होता है कि अल्ट्रासाउंड के हिसाब से आपकी डिलीवरी की डेट क्या है और ये दोनों अलग-अलग भी हो सकती है। तो चलिए अब हम ये जानते हैं कि ये दोनों डेट अलग-अलग क्यों होती हैं। देखिए, EDD के लिए जिम्मेदार होती है आपकी कंसेप्शन डेट। ये जो तरीका EDD निकालने का मैंने आपको बताया है, ये तरीका काम करता है जब आपका Period Cycle 27 से लेकर 30 दिन तक का हो। लेकिन महिलाओं का Period Cycle अलग-अलग होता है, ऐसे में कंसेप्शन का दिन भी अलग-अलग होता है। तो अल्ट्रासाउंड जो आपको EDD दिखाता है वो आपके बच्चे की डेवलपमेंट के कैलकुलेशन के हिसाब से आपको दिखाता है। और इसलिए आप देखेंगी कि पहली तिमाही, दूसरी तिमाही और तीसरी तिमाही तीनों में हुए अल्ट्रासाउंड में यूएसजी EDD अलग-अलग हो सकती है। अब अगर आप चाहें तो मेरी इस बात को क्रॉस चेक करने के लिए अपने अल्ट्रासाउंड या फिर जिस भी महिला को आप जानती हैं उसके अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट देखकर आप ये कंफर्म कर सकती हैं। वैसे ज्यादातर डॉक्टर आपकी लास्ट मेंस्ट्रुअल Period को कैलकुलेट करके चलते हैं और pregnancy की तीसरी तिमाही में ही आपके यूएसजी EDD को मानते हैं।
मैं उम्मीद करती हूँ कि अब आपको पता चल गया होगा कि आप अपनी EDD यानी कि डिलीवरी डेट कैसे निकाल सकती हैं। अब अगर आपको हमारी आज की ये video पसंद आई है तो आप video को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपके दिमाग में कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। हम आपके सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। इसके अलावा अगर आप ये जानना चाहती हैं कि लेबर पेन के लक्षण क्या होते हैं तो आप स्क्रीन पर आ रही इससे रिलेटेड हमारी video को देख सकते हैं, जिसमें हमने इसके बारे में अच्छे से बताया है। तो चलिए अब मैं आपसे विदा लेती हूँ, मिलूंगी आपसे अगले video में। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।